नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त vijay vidrohi. आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और अगले 6-7 मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। Oscar अवार्ड समारोह में भारत के हिस्से में दो अवार्ड आए हैं, आप सब जानते हैं, लेकिन इक्यासी और अवार्ड भी आए हैं, ये बात आप नहीं जानते, वो मैं बताऊंगा आपको। दो अवार्ड कौन से मिले हैं? RRR नाम की फिल्म के naatunaatu नाच को, डांस को अवार्ड मिला है और दूसरा theelephantwhispers, ये एक डॉक्यूमेंट्री 40 मिनट की है फिल्म, इसको अवार्ड मिला है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इससे कहीं ज्यादा, इससे 40 गुना ज्यादा इक्यासी अवार्ड मिले हैं। यह मैं नहीं कह रहा, यह दावा भारत के एक अंग्रेजी भाषा के एक बहुत बड़े अखबार ने किया है। अखबार ने यह दावा किस आधार पर किया है, इसकी चर्चा करेंगे, लेकिन पहले देखते हैं कि जो अवार्ड है इसको लेकर भी कैसे राजनीति करने की चीजें हिंदुस्तान में शुरू हो गई हैं। हुआ यह कि राज्यसभा में अवार्ड के जो विजेता हैं उनको बधाई देने का सिलसिला शुरू हुआ। राज्यसभा में जो सत्ता सदन के नेता हैं पीयूष गोयल, उन्होंने ये महत्वपूर्ण जानकारी दी कि RRR फिल्म के स्क्रिप्ट राइटर राज्यसभा के मेंबर हैं और मौजूदा मेंबर हैं, नॉमिनेटेड मेंबर हैं वी वी प्रसाद, इन्होंने RRR फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी है। पिछले साल मार्च में या मई में इनका नामांकन राज्यसभा के लिए किया गया था, नॉमिनेट किया गया था। तब प्रधानमंत्री ने खुद इन्हें फोन किया था और फोन पर उन्हें बधाई दी थी और आमंत्रित किया था कि राष्ट्रपति की तरफ से आपको बुलावा है कि आप राज्यसभा के सदस्य बनिए, नामांकित सदस्य बनिए। जाहिरा तौर पर नॉमिनेटेड सदस्य भी एक तरह से ट्रेजरी बेंचेस के साथ बैठते हैं। तो ये जानकारी पीयूष गोयल ने दी, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने इसे दोहराया और फिर मल्लिकार्जुन खड़गे लीडर ऑफ अपोजिशन की बात बारी आई तो मल्लिकार्जुन खड़गे समझ गए कि कहानी किस तरफ जा रही है, किस तरह की राजनीति होने लगी है, कैसे पुरस्कार अवार्ड जो मिले हैं Oscar के वो भी मोदी सरकार के खाते में जाने की एक तरह से तैयारी हो रही है। तो उन्होंने तंज कस दिया कि साहब कम और सब कुछ तो सही है, लेकिन कम से कम ये आप ध्यान रखना कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग कहने लगे कि साहब Modi ji ने ही फिल्म डायरेक्ट की है, Modi ji ही फिल्म के स्क्रीन प्ले राइटर हैं। इस पर सब हंसने लगे। हालांकि मल्लिकार्जुन खड़गे भी राजनीति करने से खुद नहीं चूके, वो खुद कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक दक्षिण भारत से आते हैं और उन्होंने कहा कि ये जो दोनों फिल्में जिनको अवार्ड मिला है ये दक्षिण भारत में की पृष्ठभूमि को लेकर बनाई गई हैं और दक्षिण भारत की फिल्में हैं, तो दक्षिण भारत को उस रूप में उन्होंने थोड़ा आगे बढ़ाने की कोशिश की। फिर पीछे से कुछ आवाजें congress के बेंच की तरफ से आने शुरू हो गई कि 1983 में सबसे पहले Oscar मिल गया था, भानु अथैया को Oscar मिल गया था। कहने का मतलब यह था कि 1983 में देश में इंदिरा गांधी की सरकार यानी congress की सरकार हुआ करती थी। तो गजब है ये देश।
लेकिन बड़ा सवाल यह है कि मोदी फिल्म के डायरेक्टर नहीं है, ऐसा ना कह दिया जाए। ये कहा गया मजाक मजाक में, हल्के फुल्के स्वर में, थोड़ा तंज कसने के अंदाज में भी, चुटकी लेने के अंदाज में भी कहा गया। लेकिन देश की पॉलिटिकल फिल्म की बात करें तो इसको 2014 से जो देश में पॉलिटिकल फिल्म चल रही है, इसको डायरेक्ट कौन कर रहा है, इसके डायरेक्टर कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डायरेक्टर है। ना ना ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कुछ जानकारों के अनुसार सिर्फ डायरेक्टर कहना उनकी प्रतिभा का सम्मान नहीं करना होगा। वो दरअसल मनोज कुमार हैं, भारत कुमार हैं। जैसे मनोज कुमार को भारत कुमार की उपाधि थी, वैसे नरेंद्र मोदी को भारत मोदी की उपाधि दी हुई है। ये इसमें भी कोई गलत बात नहीं है, एग्जैगरेशन नहीं है। मनोज कुमार फिल्मों के लेखक, राइटर होते थे, प्रोड्यूसर होते थे, डायरेक्टर होते थे और एक्टर होते थे। ऐसे ही 2014 से जो देश में पॉलिटिकल फिल्म चल रही है, उसके director, actor, producer, writer, script writer, screen play writer, dialogue writer, सबके सब कौन है? एक ही शख्स है। लेकिन टेलीग्राफ अखबार का मानना है कि नहीं, ऐसा नहीं है। टेलीग्राफ अखबार ने ये देखिए हेडलाइन दी है, द साइलेंट मूवी स्टार, और इक्यासी Oscar बनाए हैं, ट्रॉफियाँ जो Oscar की मिलती हैं, और सब पर आप गौर से देखिए सब अडानी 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 की तस्वीरें दिख रही हैं, चेहरा अडानी का दिख रहा है। तो कुल मिलाकर वो कह रहे हैं कि टेलीग्राफ ने बड़ा करारा तंज कसा है कि इक्यासी सवाल हिडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछे गए और नरेंद्र मोदी जो हर चीज पर बोलते हैं, हर चीज पर रिएक्ट करते हैं, वो खामोश रहे। तो साइलेंट मूवी स्टार हैं नरेंद्र मोदी, जिनको इस बात के लिए Oscar मिलता है कि कैसे वो हिडनबर्ग रिपोर्ट पर खामोशी अख्तियार किए हुए हैं, कथित रूप से अपने दोस्त अडानी को बचाने की कोशिश हो रही है, और दूसरी तरफ बड़ी चालाकी से, जैसे फिल्म का एक भाग होता है जिसमें विलेन भी होता है, फिर एंटी हीरो भी होता है, खलनायक होता है, तो इसमें एंटी हीरो और खलनायक ये स्थापित करने की कोशिश की जा रही है इस पूरे कांड में rahul gandhi को लेकर। और डायरेक्ट, एक्टर, डायलॉग राइटर सबके सब नरेंद्र मोदी हैं, लेकिन खामोश हैं, एक डायलॉग नहीं बोल रहे। यानी आलम आरा फिल्म जो बोल, पहली बोलती फिल्म थी, उसके पहले के युग में आ गए हैं और एक भी डायलॉग बोले, बोले बिना इक्यासी अवार्ड ले गए हैं Oscar के, चुप रहने के साइलेंट मूवी स्टार। क्या बताएँ आगे। चलिए, ये वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और घंटी जैसी आकृति बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नया वीडियो आए तो आपको जानकारी मिल जाए। विद्रोही सेवन मेरा ट्विटर हैंडल है, vijay vidrohi सेवन इंस्टाग्राम पर हूं और vijay vidrohi पेज मेरा फेसबुक पर है। शुक्रिया आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए।